कि अपका कश्मी नियूस दिरों के इस लाई ब्राड कॉस्ट में नाजिन एक और बड़ी पॉलिटिकल ड्यूपमेंट कुछ देर पहले हुई है जमू कश्मीर की सियासत के हवाले से बहुत बड़ी पॉलिटिकल ड्यूपमेंट हुई है इमराण रजाअंसारी जो के सीनियर पॉलिटिकल लीडर माने जाते हैं जमू कश्मीर की सियासत के और पीपोल्स काॉंट्फरिनस के जरनल सेक्टरी के ओहधे पर फाइज थे अबी तक ताहम अचानक इम्राण रज़ान सारी का ट्वीट आता है और उन्होंने जनरल सेक्टरी के अहधे से इस्टिफा दिया है क्या वज OHार्थ बनी क्या कु excludДа हमें दिली से जौइन करें इम्राण रज़ान अनजारी साथ बहुत-बहुत शुक्रिया, अमरान साब हमें जॉइन करने के लिए। जी बहुत-बहुत शुक्रिया। अमरान साब, आपका ट्वीट आया है, पार्टी के एहम अहुदे से आपने रिजाइन किया है, हाला कि पीपल्स कॉन्फिन्स जो है ग्रोविंग इस वकट स्टेज पे कि नहीं देखिए मैंने जो रिजिगनेशन दिया है अपने पार्टी प्रेजिदेंट को वो मैंने जनल सेक्टी के हैसित से इसलिए दिया क्योंकि हमारी पार्टी में बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड रहे हैं पार्टी डेमोक्रेसी के लिए मैंने यह कहा अपने सिजाद जब लोग जॉइन करेंगे और जब हमारे साथ मिलेंगे और जब टाइम आएगा तो उस वक्त सब की कारदिगी देखकर बाकी जाइजा लेकर जो अधे देने होंगे वो उसकत सजाद साफ को हमने मुख्तार किया है कि वो उसकत देखेंगे यह कहना कि इमरान साब ने बड़ आए अहम उहदे से इस्टिफा दिया है जोन्रत सक्रीय के और इसका। पार्टी जो है ग्रोइंग स्टेज पर हैं काफि जो जिस तरह के कहा हालाब बने पॉंच अगस्त्रे के बाद और ऐसे मरहले पर ऐसे स्टेज पर एक सेन्यर लीडर और वो इस उहदे से इस्टिफा देना यह कई ना कई पार्टी के अंदर बहुत सारी चीज़ें जाहिर कर दिये हैं तो अपने लीडर को कह रहा है कि यह आप सीनियर मेरे से इस्टिफा ले लीजे ताकि यह बाइस बने इन दे सेंस की जब बाकी लोग भी आएंगे हो सकता है कि हमसे ज्यादा एक्सपिरियंस लोग आएंगे तो मैंने इसको समझ के यह वक्त चुना चूंकि अभी तक तो जो भी बहरान रहे चाहे जो पांच अगस्त का सिलसला रहा लॉग डाउन वगेरा वगेरा अभी तक तो हमने यहां तक को पार्टी को लाया है और पार्टी की कमान हमारे सजाद साब के हातू में है और मुझे पूरी तरह से यकीन है कि जो भी लोग हमारे से मिलेंगे उनको यह न लगे कि अल्रीडी पार्टी को जी अल्रीडी इसमें जो जो बेसिक डांचा है वो टोटी लोग उस पर फाइस हुए है मैंने तो ये एक किसम का मैदान खुला छोड़ दिया जो भी हमसे जुड़ना चाहेंगे इस पार्टी में प्रोग्रेस है और ये ऐसी बात नहीं है कि आपको जो भी आपका योगदान रहेगा हमारी पार्टी उसी हिसाब से आपको अच्छी जगों पर नवाजा जाएगा इमरान साब ऐसा तो नहीं है कि एक मजहबी लीडर होने के नाते कि इमरान साहब का अब जो कॉंसेंट्रेट है वो पॉलिटिक से ज्यादा मजहब की तरफ होगा ये एक शुरुआत है ये एक इशारा है उसकी तरफ खाला कि अभी आपने उस चीज़ को खुल के सामें नही इसे ही हूँ ये जो सियासत है ये एक मीन्स है ताकि मैं लुकूं की खिर्मत का अगर आप हमें जाते होंगे कि हमारी जो पीरी दर पीरी है जो जिमू कश्मीर में तबली के काम में रही है और इमरान अंसारी हमेशा ये चाहता है कि इमरान अंसारी को मुल्वी इमरान अंस कि यह मेरी शहरग है और यह मैं अगर आप लोगों के सामने हूँ या अगर लोगों को मेरे सा मुहबत है वो उसी वजह से है क्योंकि मैं मंबर रसूल सुल लाह लिए वाले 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 सलम पर पाठी है अमिलान साब जैसा कि आप ने इसमें कहा है कि लॉट अफ लीडर्स है कुछ शेयर करेंगे आप उनके नाम कौन कौन से लीडर्स है जो और पीपल्स को जॉइन करें और किस पार्टी से नहीं देखे यह जब लीडर्स जॉइन करेंगे तो मैंने तो एक इसम का देखे आप जब क्रिकेट खेलते हैं या कोई भी स्पोर्ट केलते हैं उससे पहले हैं आप जमीन को हंवार करते हैं ताकि जो भी खिलाडी आएं उनको किसी कि तंगी महसूस नहों किसी के रोडे नट के किसी कि कूई पथर वथर ना लगзд करेंगे तो उसलिए मैंने ये एक किसम का पिछ हंवार करके रखा है जो भी हमारे ब्सहाद नए साथ ही मिलेंगी ज और वो आए और अपनी अखेले जी अमरान साब जो कि आप जानते कि जिस तरिके से जो पीपल्स एलाइन सफार गुफकार डिकलरेशन में सज्जाद गनी लोन साब उसके चीप फोकस परसंट एक एहम हिस्सा थे उसका और अचानक उन्होंने उसे कुईट किया और उसके कम आते हैं अपनी पार्टी के हवाले से चाहिए सजाद गनी लोन साब वो इस्पेशले हम आपकी बात करें जब 370 को खत्म किया गया पांच अगर 2019 के बाद क्या वज़ोहात है कि इमरान रजा अंसारी साहब की इतनी खामोशी देखने को मिली आप किस वज़ा पर खख़त देखें मैं हमेशे जब भी मैंने कोई बात कही है मैंने हमेशे खुलकर बात की है और वाज़तोर पर मैंने बात की है देखें मैंने हमेशे से यह कहा है कि डायलोग बहुत जरूरत है और हमारा मुल्क है हिंदुस्तान हमारा मुल्क है अगर हमारी कुछ ग्रीवेंसे हैं हम हमें हम चाहिए कि एक कलेक्टिव एफर्ट करें हम दिली में जो भी हुकमरान हैं जो भी हमारे लेड़स हैं दिली में बैठे हुएं पारलिमेंन्ट में बैठे हैं उनसे बात mentors की जाएगी देखे मैंने हमेशा से ही कहा है कि confrontation कोई attitude सही نہیں कि जो हमारे को जो एक स्टेट से जो हमें गिराया गया और हमें सी यूनियन टेरिटरी पर पुंचआया गया – मैंने हमेशे कहा ethnicity ये एक स्दमे है हमारेसं झाया हो ये इन। ये। मैं它 हमेशे सी बात एक चुछ आद्गी है मैंने कभी बात नहीं किया, मैंने हमेशे से बात किये, हमारे को चाहिए कि बातों से, हमें बातों से चाहिए, कि आगे के जो मद्ध मकाबल है, उस बातों से समझाएं चाहिए. ठीकि गाली गलोश तो कुछ होगा नहीं. 40 साल से कश्मीर का मस्ला है बहुत सारे हमारे जवान इसकित कबर немнож में पड़े हुए हमारे बच्चे यतीम हँ हमारी बहने अपने शोहरों से महरू हों लिए मेरा मानना ये है कि दुनिया में भी आप डिक लिजिए यहां भी दुनिया में इस किसम की मुश्किलात है तो बातों से ही मसला है अगर आप खुद कहते हैं कि यहां पे खून खराबा हो रहा है हमारे नवजवान कबरों में हैं हाला ठीक नहीं है तो इसका हल क्या है अगर क्या ड्वेलप्मेंट ही इसका हल है या कुछ और इनिशे हो रही है उसको पूरी तरह से रोट लगना चाहिए यहां पर यह पाकिस्तान की तरफ से यहां पर मिलिटन्सी को बढ़ा बढ़ा दिया जा रहा है बिलकुल अगर आप यह कहेंगे कि नहीं हो रहा है मुझे लगता है कि आप सियाह पर्दा हमें दिखा रहे हैं बात हकी कि बात को गुमाना ने चाहिए यह तो पता है वह पुझे बता ये बफब कश्मीर में कब बन्दूक थे यह बंदूक आया तो आया कहां सथ मा Y वे आउट नजर आ रहा है कोई रास्ता दिख रहा है कि बारत पाकिस्तान की जो अगूमत इस मूर में है कश्मीर के मसले के हवाले से देखिए उनको करना पड़ेगा आप देख लीजे देखिए आपने देखा होगा कि तहवलात इस जिंदगी में कितने आते किसको पता था क कोविड वाइरस होगा कोविड वाइरस जब हुआ और उसके नताइश क्या हो एकॉनिवी इतनी खराब होगी जो पैसा की जो पाकिस्तान इदर है अपने जमो कश्मीर में आतंक पहना ले के लिए जो इस्तिमाल करता है जो पैसा जो यहां बहा रहा है उनको चाहिए वो प होती कि मैं सुबह उठोंगा जब वो सुबह उठता है तो देखता है कि मैं वाकर सुबह उठा हूँ ऐसी हमें भी पहल करनी चाहिए हो अपने मन में आर्जू रखनी है कि इन्शालला एक सुबह आईगी जब इन्शालला सब खुश बहाल होंगे और मैं अल्लह तलह से उम पुशना चाहूंगा एक यह कि अपनी पार्टी चुकि आप देख रहे हैं कि बहुत कम टाइम हुआ उनको मारद्य वजूद में आते हुए अब उनका सिंपल दावा है कि यहां की जो पॉलिटिकल पार्टी ज रही है या जो उनके लीडरान रहे हैं और नोने सतर साल से य क्या कहेंगे आप अपनी पार्टी के इस दावे को देखें जो भी अपनी पार्टी में है वो कोई नया नहीं है वो भी इसी सिस्टम का प्रोड़क्ट है अगर आप देखें उनके सीनिर लीडर्जिप इछले 40-50 सालों में से वो सियासत में है यह कहना कि पीछे के लोगों में किया और गारा मैं सिर्फ दो लोगों का इस चीज़ का देवर सहरा ठैराता हूं जो दो पार्टिया जोनों ने जमू कश्मीर में हकूमत की वो मसले कश्मीर के जिम्दार है चाहे वो नैशनल कांफरंस हो चाहरे कॉंगरस हो क्योंकि यही दो पार्टिया रही है जिनके एक हाथ में हुकूमत थी चाहे कोईलेशन थी या क्या था लेकिन वो हुकूमत चला रहे थी तो अलताफ साब से मैं एक होँगा कि ठीक है आप तो यह कहते हैं कि यह है लेकिन हम सब को अपने गिरेबान में जातना चाहिए हम सब को अपने आप में देखना चाहिए कि जब हम एक्तिदार में होते हैं तो हमारा रवया क्या होता है देखे मैं एक चीज़ बताऊंगा कि अगर हक पर हम चले अगर हम हक पर चले अगर हम हकदार को उसका हक पहुचाए मुझे लगता है वो सबसे बड़ा दवा होगा सरजमीन जो मुकश्मीर के लिए आकिर पर इमरान साब ये बताईएगा कि जिस तरीके से कुछ दिन से कंट्रोवर्सी चल रही है वसीम रजवी के हवाले से जिस तरीके से उन्होंने एक जाहिलाना और गुस्ता खाना स्टेटमिन भी दिया है और कदम भी लिया है जो नाकाबल कबूल और नाकाबल बरदाश है पूरी उम्मत मुस्लिमा के हवाले से आप एक मकतबाई फिकर के बहुत बड़े आलमी दीन है मजभवी लीडर है क्या कुछ कहेंगे आप इस पूरे मसले के हवाले से आपको एक बार बता दूँगा मैंने ये कल भी कहा रहा है कि ये जो ये वसीम रजवा है ये एक आद चाहूंगा कि मुझे लगता है आमत मुस्लिमीन के लिए मेरा एक मुदबान एक मुदबाना अपील करना चाहता हूँ हम वसीम रजवा को किसी भी डिसकॉशन में ना लाएं क्योंकि एक ऐसा शख्स है वही जो वसीम क्या है मुझे पता भी नहीं है देखे अभी तक आप यह सुचने की बात है अभी तक हमें पता नहीं था क्यों है अब उसने एक ऐसा जाहिलाना ऐसा गुस्ताख आमेज बक्वास किया है कि अब सब जानते हैं और यही यह चाहता है यह चाहता है कि यह डिसकॉस हो ताकि इसका नाम सुर्खियों में आए ताकि इसका नाम हर एक आदमी जाने देखें कुरान के लिए मैं एक चीज़ को हूँगा कुरान में सुरह हजर की आयत है नौवी नमबर जिसमें अल्ला तला खुद फर्माते हैं नहना इन्ना नहना नजलना जिक नहना लहु लहाफ़सून मैंने ये जिक लाइन अमत मुस्लिमा के लिए तो पैगाम क्या रहेगा आपको बहस्यत एक सियासी और मजभी लीडर के होने के नाते कि जो कुछ लोग इस हवाले से उमत के अंदर बिल्खुस शियास सुनी के अंदर वो तफरुका डाले की कोशिश करते हैं बिल्खुस ऐसे मलून लानेती लोग वसीम रजवी जैसे देखे मैं आपको एक बाद बता दूँगा ये तो ऐसे लोग हैं जिनको कि उनकी अपनी नसल का पता नहीं है तो जब हम इन लोगों को हम जब डिसकस करते हैं तो इनको इससे थोड़ी सी प्रॉमिनस मिल जाते हैं मैं तो कहता हूँ इस सब्जेक्ट को छोड़ दीजे ये चले इमरान साब बहुत बहुत शुक्रिया हमें अपना कीमती वकित देने के लिए थैक्री तो बहुत बहुत शुक्री नाज़िन किराम दिली से जॉइन कर रहे थे हमारे साथ इमरान रजा अंसारी जो कि पीपल्स कॉन्फरनस के सीनियर लीडर है और जनल सेक्टरी भी थ से उन्होंने ये इस्तिफा अपने पार्टी के सरवरा सज्जाद गनी लोन को बेजा है आप देखते रहें कश्मीर नियूस बिरो हमें दीजिए अजाज़त अल्हाफिस